क्या मानते हैं कि आईएएस बनने के बाद आपने अपनी मंजिल को पा लिया है या फिर आपकी जो असली मंजिल है उसकी ये शुरुआत भर है?
यहाँ से जो है एक प्लेटफॉर्म मिला है जिससे कि आगे जाके जो है कुछ कर सकते हैं, अगले तीस वर्षों में, पैंतीस वर्षों में जो है कुछ कर सकते हैं, कुछ मीनिंगफुल कर सकते हैं, देश के लिए कुछ योगदान दे सकते हैं।
एक और धारणा जो परीक्षार्थी हैं उनके मन में रहती है कि जो बचपन से बहुत तेज होगा पढ़ाई में वही आईएएस बन सकता है, सिविल सर्विसेज के एग्जाम में सफल हो सकता है। क्या यह सही है?
बचपन से आपने क्या किया है वो इस परीक्षा में मैटर नहीं करता है, मैटर ये करता है कि आप इस परीक्षा के लिए क्या कर रहे हैं।
आपके सपनों का भारत कैसा होना चाहिए?
डेफिनेटली जो है एक ग्लोबल सुपर पावर होगा।
आपके जीवन का लक्ष्य क्या है?
पिछले जॉब में जब था वो एक तरह से एक, एक हाईवे की तरह था, जहाँ पे जो है आप एक लग्जरी गाड़ी में चल रहे हैं, काफ़ी अच्छी स्पीड में चल रहे हैं और आप पूरा रास्ता वैसे ही कवर कर लेंगे और आप यही देखते रहेंगे हाईवे पे क्या है। लेकिन जो असली देश जो है हमारा, असली भारत जो है वो तो हाईवे के बगल में है। जो हाईवे के बगल में जो गांव में अंदर जाएंगे आप, वहाँ पे जो अशिक्षा है, जो वहाँ पे जो पॉवर्टी है, वो सब है असली भारत आज की डेट में। मैं उस हाईवे से उतर चुका हूँ और मेरा लक्ष्य यही है कि अब मैं वहाँ जाऊँ और उनके लिए कुछ करूँ, उन लोगों को हाईवे पर लेकर आऊँ।